नॉर्मल है जैसा कि मेरा है, मेरे लिए रिकमेंडेबल क्या होगा? तो मेरे लिए रिकमेंडेबल होगा।
आज मेरा थोड़ा प्रेजेंटेशन ठीक नहीं है, क्यों? क्योंकि इतनी वायर्स मेरे शर्ट पे और ये दिख रही है आपको, बट इसका एक रीज़न है। मैं आपको आज कुछ आउटपुट के बेसिस पे समझाना चाहता हूँ और कुछ ऐसी चीज़ें जो MIC से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं, ये जो MIC मेरे यहाँ पर लगा है, अब तक जो मैंने बात करी वो आउटपुट इसका है। अब हम चलते हैं दूसरे MIC का आउटपुट समझने के लिए। अब ये जो MIC है मेरा, ये आहूजा का MIC है। इसमें आपको मेरी वॉइस कैसी लग रही है, जस्ट कंपेयर इस वॉइस को पहली वाली वॉइस से, क्योंकि ये है वो MIC, ये वाला MIC, ठीक है। और आप समझ रहे हो, इस MIC को यहाँ लगा है और ये MIC मेरे यहाँ पर ही लगते हैं, तो सबकी पोजीशन भी सेम है। अब हम चलते हैं दूसरे MIC पे, और ये जो थर्ड आउटपुट है, ये आउटपुट है हमारे बोया MIC का। अब आप देखिए, एक बात आपको समझना पड़ेगी कि मैंने बोया MIC और आहूजा के MIC, इन दोनों MIC का कंपैरिजन किया है। इस video को आप देखिएगा, आपको समझ में आएगा कि मैंने क्यों बोया MIC को लेने से मना किया। वॉइस क्वालिटी डेफिनेटली दोनों की सेम ही बोलता हूँ मैं, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो अभी आपने देखा कि तीनों MIC के आउटपुट क्या है। आउटपुट दिखाने का एकमात्र रीज़न था कि ये तीनों सेम रेंज के हैं, सेम टाइप का आउटपुट है, तो कोई बहुत बड़ा साउंड को लेके तो कोई बहुत बड़ा चेंजेस नहीं है। बट हाँ, अगेन मैं ये कहूँगा कि इस MIC में साउंड को लेके भी थोड़ा बेस्ट है। अब हम इस video में कुछ पहलू पे बात करने वाले हैं कि ये MIC की कॉस्ट क्या है, इस MIC को यूज़ कैसे करना है और इस MIC के बेस्ट फीचर्स क्या-क्या है। देखिए, सबसे पहले होता है इस MIC का यूज़ केस। मैंने ऐसे बहुत सारे टीचर्स देखे जो हमारे collar mic जो होते हैं ना, उसे जो आप, आप दो जो MIC यहाँ लटके थे उसे collar mic कहते हैं। collar mic जो थे उन्हें लगाते समय इसको शर्ट के अंदर से लेना होता है। तो सारे आपको हर बार हर शूट पे आना है, आपको अगर आपने ब्लेजर पहन रखा है तो भी आपको शर्ट के अंदर पूरा अंदर से इसको टिक करना है और फिर लगाना है। एक ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होती है और कई बार इसको बहुत अच्छे से लोग लगाते भी नहीं है, कई बार बाहर निकलता हुआ, साइड निकलता हुआ थोड़ा मिसमैनेज सा होता है। एक प्रॉब्लम ये है। दूसरा प्रॉब्लम, बहुत सारे टीचर्स तो मैंने ऐसे देखे हैं जो ऊपर ही लटका लेते हैं, ठीक है। अब बात करें हम लोग कि आधे से ज़्यादा जो, अ, टीचिंग एजेंसीज है या कोचिंग इंस्टीट्यूट्स है या फिर इन्फ्लुएंसर्स है, वो टी शर्ट में होते हैं। अब साहब जब वो आप टी शर्ट में होते हो तो टी शर्ट में क्या करते हैं, अंदर से डाला और ऊपर अटका लिया, टी शर्ट ऐसी झूलती हुई नजर आती है। बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, है ना। और इससे भी बड़ा प्रॉब्लम मेल टीचर्स को तो नहीं आता, पर फीमेल टीचर्स के साथ में ये प्रॉब्लम बहुत फ्रिक्वेंट फेस करते देखो इस स्टूडियो में जहाँ मैं खड़ा हूँ वहाँ पर बहुत सारे ऐसी फीमेल टीचर्स आती हैं और उनके लिए कंफर्टेबल नहीं होता कि, अ, जो वो आउटफिट उनका होता है उसमें वो उस MIC को पिन किया जाए। तो स्पेशली मैं आपको बात करूं कि इन मैडम का video देखो, काफ़ी फेमस है मैम, और इनके video में आप देखो इन्होंने यही MIC को यूज़ किया है।
और एज अ फीमेल अगर आप एक टीचर हो तो डेफिनेटली आपके लिए MIC बहुत यूजफुल है, क्योंकि उस MIC को जिस तरीके से सेटल किया जाता है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है। हमने भी हमारे इनिशियल टाइम में इस टाइप की प्रॉब्लम को बहुत फेस किया। तो ये फीमेल टीचर के लिए तो ये MIC बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है और सेम मेल टीचर्स के लिए भी। इसके अलावा भी इसका एक यूज केस है कि अगर आप क्लासरूम में पढ़ा रहे हो, हाइब्रिड क्लासरूम में पढ़ा रहे हो, जैसे आपके सामने बच्चे भी बैठे हैं, तब भी इस केस में क्या होता है कि जैसे बच्चे आए, जैसे आपने क्लास में एंटर किया और उसी समय पर MIC को फिर अगेन वो लगाना फिजिबिलिटी नहीं बैठ पाती। तो हाइब्रिड क्लास में भी इसी टाइप के MIC को यूज़ किया जाता है। अब इसी MIC में वो फंक्शनैलिटी है कि भैया आप सीधे लो, MIC लगाया और आपका काम चालू हो गया। हाइब्रिड क्लास में आपने देखा होगा कि आपके स्पीकर वाले क्लासरूम्स होते थे, तो वहां पर भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। आहूजा के MIC में आप हम कनेक्ट करते थे, आपको याद हो तो वायरलेस MIC को इसी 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 टाइप के MIC का यूज़ किया जा सकता है। तो ये सारे थे इसके यूज़ केस, और यही यूज़ केस इसको डिफरेंट बनाते हैं collar mic से। अब बहुत से लोगों के मन में ये होगा कि ये थोड़ा सा अजीब सा दिखता है और मुझे तो पर्सनली कंफर्टेबल नहीं फील होता, बट हाँ अगर मुझे कोई Online classes लेनी है या मुझे कंटिन्यू वीडियो बनाने हैं तो मेरे लिए best mic है, क्योंकि हर बार हर ड्रेस के साथ में मैं कंफर्टेबल नहीं होता collar mic को अटैच करने में। ठीक है, इस MIC का बेस्ट तरीका क्या है कि ये MIC पीछे से इसका वायर जाता है और मैंने ब्लेजर के अंदर से ही ले लेता हूँ, या फिर आप इसको नॉर्मल भी छोड़ सकते हो। तो ये बेस्ट पार्ट है इस MIC का। चलिए अब हम चलते हैं इसको थोड़े टेक्निकल वे में समझने के लिए कि इस MIC में एक फीचर है नॉइस कैंसलेशन का। यूजुअली ये एक MIC आपका लगता है यहाँ पर, और दूसरे ये MIC का जो मेन पार्ट है जहां से आवाज आ रही है वो ये आपके जस्ट मुंह के पास में है। तो ये जो MIC है इन दोनों डिफरेंस में आपकी वॉइस और ज़्यादा अच्छे से कैप्चर करता है, एक्सटर्नल नॉइस को ये रिड्यूस करता है कम से कम। नॉइस कैंसलेशन का फीचर इसके अंदर इनबिल्ड है एज कंपेयर टू दो MIC जो मैंने आपके बताए। आपने वॉइस अगर आप थोड़ी सी शांति से इसको सुनेंगे तो आप इसकी क्वालिटी में भी डिफरेंस पाएंगे कि ये बेटर है as compare to Boya and other Ahuja mic. देखिए अभी जिस स्टूडियो में हूँ वहां पर नॉर्मली पीछे चार पांच लोग हैं और जो नॉर्मल बातें भी कर रहे हैं और इससे भी मुझे कोई इंपैक्ट नहीं जा रहा है, मतलब वॉइस में कोई इंपैक्ट नहीं आ रहा है। तो ये बेस्ट क्वालिटी इस MIC की है और ये अच्छी बात है, जब आप क्लासरूम में पढ़ा रहे होते हो, बच्चे बातें भी कर रहे होते हैं, तो ये लाइव क्लास में ये जाता नहीं है। ठीक है, तो नॉइस कैंसिलेशन का फीचर बहुत अच्छा है, क्योंकि जब आप क्लास में पढ़ा रहे होते हो तो बच्चे भी सुन रहे होते हैं, इधर से फैन चल रहा है या कोई आ रहा है जा रहा है, वो सारी वो आवाज़ें इसमें कैंसिल हो जाती है। तो नॉइस कैंसिलेशन भी इसमें बेस्ट चीज़ है। अब हम बात करें इसकी प्राइस सेगमेंट की, तो देखिए क्या होता है कि इस MIC के साथ में एक ड्रॉबैक ये है कि ये MIC हम जो खरीदते हैं तो इस MIC में आपको सिर्फ ये वाइट वाला पोर्शन और इसके साथ इतनी बड़ी केबल आती है। आप विजुअल में देख ही रहे होंगे कि ये छोटी सी केबल आती है। इसके साथ में आपको ये कनेक्टर लेना होता है, ये कनेक्टर आपको इस तरीके का कनेक्टर लेना होगा, ये जो ब्लैक वाली केबल आप जो देख रहे हो ना, ये जो ब्लैक वाली केबल देख रहे हो, ये कनेक्टर है, आपको विजुअल्स में दिखेगा, तो ये कनेक्टर आपको लेना होता है। तो इस MIC की मैक्सिमम सेलिंग प्राइस जो है वो है एक हज़ार सत्तर रुपये। इस MIC का आपको मैं मॉडल नंबर बताऊं, ये है ई डब्ल्यू एम हंड्रेड, है ना। और इस MIC के साथ में आपको एक एक्सटर्नल कनेक्टर लेना पड़ेगा जिसकी कॉस्ट डेढ़ सौ से दो सौ रुपये की होती है। तो ये हम बोल सकते हैं कि थोड़ा MIC उसके कंपैरिजन में आपको ये बारह सौ तेरह सौ तक जाएगा, बट डेफिनेटली आपके साउंड की क्वालिटी और आपकी लाइफ को थोड़ा ये इजी बनाएगा। मैं जानता हूँ जिस स्टूडियो में continuously back to back back to back teachers आके पढ़ाते हैं, उस स्टूडियो के लिए collar mic को हैंडल करना क्वाइट डिफिकल्ट होता है। तो धीरे धीरे हम भी कोशिश कर रहे हैं कि इसी MIC को अडॉप्ट करें और ये सॉल्यूशन बेस्ट सॉल्यूशन है और इस सॉल्यूशन में मुझे नहीं लगता कहीं से कोई प्रॉब्लम आती है। अगर आपका कोई इसमें सजेशन है और आप ऐसी कोई चीज़ है जो मिस कर रहा हूँ मैं बताने में, तो आप मुझे कमेंट करके बताएं ताकि नेक्स्ट वीडियो अगर हम प्लान करें तो डेफिनेटली इसको यूज़ करें। देखिए, आप ही लोग हैं जो मुझे वीडियो बनाने के सजेशन देते हैं और आप ही के कमेंट के अकॉर्डिंग मैं नेक्स्ट वीडियो प्लान करता हूँ। तो ये चीज़ अगर आप कर रहे हो तो डेफिनेटली ये मेरे, आपके और हमारे चैनल से जुड़े लोगों के लिए हंड्रेड परसेंट बेनिफिशियल है। अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। कितने लोग आते हैं और इसे छोड़कर चले जाते हैं, देखकर चले जाते हैं। इससे अगर आपको एक परसेंट भी वैल्यू मिल रही है तो आपका दायित्व बनता है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि हर वो इंपॉर्टेंट वीडियो जो आप तक मैं पहुंचाना चाहता हूं वो आप तक पहुंच जाए।